डाइबीटीज में किस तरह फायदेमंद साबित है कैमल मिल्क जाने इसके लाब कहते हैं दूद पीना सेहत के लिए फायदेमंद होता है गाए, भेंस और बकरी का दूद ही लोग सबसे ज़्यादा पीना पंद करते हैं करें भी क्यों न, सदियों से इन पशुओं का दूद चला आ रहा है लेकिन अब बाजार में एक प्रकार का दूद और बिख रहा है जो है उन्टनी का दूद जिसे अंग्रेजी में कैमल मिल्क कहते हैं आई ये जानते हैं किस तरह ये सेहत के लिए फाइदे मंद होता है कहते हैं उन्टनी के दूद में गाई की दूद की तुलना में ज्यादा बेहतर पोशक तत्व पाई जाते हैं इसमें आएरन, प्रोंटीन, विटामिन सी काफी ज्यादा मात्रा में पाया जाता है फैट की मात्रा इसमें काफी कम होती है उन्टनी का दूध, डाइभीटीज के मरीजों के लिए दवा का काम करता है ये उनकी सेहत के लिए काफी फाइदेमंध होता है हाल ही में आए एक शोध से पता चला है कि उंटनी के दूध में इंसुलन परियाप्त मात्रा में पाया जाता है इसके सेवन से टाइप एक और दो दोनों ही तरह के डायबीटीज से बजा जा सकता है डायट बीटीज के मरीज इंसुलन का इंजेक्शन लेने की जगे उन्टनी का दूद डायट में शामिल कर सकते हैं उन्टनी के दूद में कई ऐसे और गीने कमपाउंड पाय जाते हैं जो इम्म्यूनेटी को बढ़ावा देते हैं और स्वास्ते को बेहतर करते हैं उन्टनी के दूद में गाएं और बकरी के दूद की तुलना में ज्यादा प्रोटीन पाया जाता है ये हड्डियों को मजबूत बनाने के लिए काफी लाबकारी दूद है कुपोशित नवजात और बच्चों के लिए उन्टनी का दूद वरदान साबित हो सकता है